Hello students, welcome back to my YouTube channel. मैं alishmadhani आज आपको समझाने वाला हूं काफी यूनिक सा content. Most of the people मेरे को कमेंट कर रहे थे, बहुत सारे जन पूछ रहे थे हम क्या पढ़े सर, हम 11th में तो जाने वाले हैं, अब कुछ ना कुछ तो 15 तारीख तक कोई तो डिसीजन आने वाला है। तो मैंने आप लोग के लिए कुछ अलग सा चीज एकदम रेडी की है। मैं आपको बताने वाला हूं कि 10th से आप 11th में जाओगे तो कौन से टॉपिक आपको रिलेटेड मिलने वाले हैं। मैं यहां पर जो भी बात करने वाला हूं वो साइंस स्टूडेंट के लिए बात करने वाला हूं, ताकि आपका फाउंडेशन जो बेस है वो पक्का हो जाए। तो हम शुरुआत करते हैं आज हमारा 10th का केमिस्ट्री से। सबसे पहले तो केमिस्ट्री के अंदर अगर मैं बात करूं आपके साथ, तो पहले तो इतना समझ लो कि आपका जो फर्स्ट चैप्टर है, चैप्टर 1 जो है, उसके अंदर से आप लोग एक काम कर देना, types of reaction, types of reaction और दूसरा टाइप्स ऑफ रिएक्शन और बैलेंसिंग एकदम अच्छे से कर देना। ये मोस्टली आपको 11th में काम आएगा। क्यों? बिकॉज 11th के अंदर मैं आपको एक चीज बता दूं कि जो आपका केमिस्ट्री है, आपका केमिस्ट्री है उसमें आपकी दो बुक आएगी, एक पार्ट 1 होगी और एक पार्ट 2 होगी। फिजिक्स में भी आपकी दो बुक आएगी, एक पार्ट 1 होगी और एक पार्ट 2 होगी। ये सिर्फ 11th की बात कर रहा हूं। और बायो में एक बुक आएगी, बराबर, बायो में एक बुक आएगी लेकिन उसमें बहुत सारी चीजें आएगी। तो टोटल आपको ऐसी 5 बुक्स अलग-अलग पढ़नी है सिर्फ 11th के अंदर। तो इसलिए आप लोग केमिस्ट्री में देखो दो बुक है, तो दो बुक में आपको ये मोस्टली सारे चैप्टर में पता होना चाहिए कि balancing of types of reaction, ये दो चीज तो आपके मुंह पर होनी चाहिए। अब बात करता हूं चैप्टर 1 में से आपको क्या 11th में देखने को मिलेगा। तो आपका एक चैप्टर होगा रेडॉक्स रिएक्शन। रेडॉक्स रिएक्शन नाम का एक पूरा चैप्टर है केमिस्ट्री के अंदर, जो आपको मिलेगा पार्ट टू, पार्ट टू और वो रहेगा यूनिट 8, मतलब केमिस्ट्री की दूसरी बुक में यूनिट 8 जो होगा वो रेडॉक्स रिएक्शन पर होगा। तो सोचो यहां आपको जो सरफेस सरफेस से समझाया है वहां जाके एक पूरा चैप्टर बनने वाला है। तो देखो रेडॉक्स रिएक्शन ऑक्सीडेशन तो निकल गया, तो आपने पढ़ा ही नहीं होगा, तो आप एक बार इसको पढ़ लेना, राइट। फिर बात करूं चैप्टर 2 की, बराबर, चैप्टर 2 की अगर बात करता हूं तो चैप्टर 2 हमारा कौन सा है, एसिड बेस और सॉल्ट। तो एसिड बेस और सॉल्ट ये जो टॉपिक है उसके अंदर से आप लोग को यूनिट 7, ये आपका यूनिट सेवन जो है केमिस्ट्री में, अब यूनिट सेवन है मतलब ये पार्ट वन है केमिस्ट्री का, क्योंकि पार्ट टू जो है वो यूनिट एट से चालू होता है। तो जो केमिस्ट्री की पहली बुक है उसके अंदर ही आप लोग को ये एसिड, बेस और सॉल्ट, उसके अंदर अगर आप लोग देखते हो तो पीएच स्केल, पीएच स्केल, पीएच पूरा, मतलब पीएच के बारे में ऑलमोस्ट टॉपिक पूरा नॉलेज पीएच के बारे में, प्लस अलग-अलग जो सॉल्ट्स थी जो निकल गई है उसके फॉर्मूला पता होने चाहिए, जैसे कि वॉशिंग सोडा हो गया, बेकिंग सोडा हो गया, तो ये सारे टॉपिक आपको पता होने चाहिए। तो मोस्टली आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए, राइट। तो ये हो गया अपना चैप्टर टू की बात। अब हम करते हैं चैप्टर थ्री। चैप्टर थ्री की बात करते हैं तो हमारा चैप्टर थ्री कौन सा है? मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। कौन सा है? मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। तो सर इसमें से क्या पढ़ना है? तो इसमें से देखो आयनिक कंपाउंड, ये एक थियरी थी वो आपकी निकल गई है। आयनिक कंपाउंड वो आपको इलेवेंथ में देखने को मिलेगा। और दूसरा एक्सट्रैक्शन नाम का एक पूरा चैप्टर, एक्सट्रैक्शन पूरी एक सीरीज आएगी, वो होगी आपकी ट्वेल्थ के अंदर। एक्सट्रैक्शन बहुत लंबा टॉपिक है और आपकी टेक्स्ट बुक में भी बहुत ही लंबा है, लेकिन आपको यहाँ पर जो नॉलेज है वो बेस है, अगर वो क्लियर होगा तो आपका ट्वेल्थ में पक्का वो आगे की सीरीज आपको समझ में आएगी, वो आप नेक्स्ट लेवल पर आपको लेके जाएगा, ठीक है। तो ये एक्सट्रैक्शन आपको ट्वेल्थ में देखने को मिलेगा। फिर चैप्टर फोर बहुत ज्यादा, मतलब मान लो ये चैप्टर, मतलब ये चैप्टर नहीं आएगा तो इलेवेंथ का केमिस्ट्री भूल जाओ, ऐसा है। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, मतलब पढ़ना ही पढ़ना है। तो ये केमिस्ट्री के अंदर अगर आप देखते हो तो पार्ट टू में यूनिट ट्वेल्व और यूनिट थर्टीन, बाप रे बाप इतना सारा आपको पढ़ना है यूनिट ट्वेल्व और यूनिट थर्टीन में। तो अगर देखते हो तो देखो यूनिट ट्वेल्व में आपको पढ़ता हूं general introduction, tetravalency of carbon, structural representation, classification of organic compound, nomenclature, organic compound, isomerism, fundamental concept of, uh, reaction, purification हो गया। फिर यूनिट थर्टीन पढ़ता हूं, classification of hydrocarbons, alkane, alkynes, aromatic hydrocarbon, toxicity, बहुत सारा है बाप रे। अगर आप देखो तो देखो मेरे पास एक इलेवेंथ की आपकी केमिस्ट्री की बुक है, इतना सारा आपको पढ़ना है बाप रे बाप, बहुत ज्यादा आपको पढ़ना है, ठीक है। सो ये मतलब ये चैप्टर छोड़ो मत, रिडक्शन में जो भी है मतलब सब कुछ पढ़ डालो इसमें, बस जितना हो सके उतना पढ़ डालो, राइट। फिर बात करते हैं चैप्टर फाइव की। चैप्टर फाइव है आपका पीरियोडिक क्लासिफिकेशन। अब देखो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन भी आपको यूनिट पार्ट वन केमिस्ट्री का पार्ट वन, यूनिट थ्री, यूनिट थ्री में आएगा और वहां पर ट्रेंड्स आएंगी। अब ट्रेंड्स मतलब वैलेंसी, एटॉमिक रेडियस, atomic radius, metallic property, non metallic property, किस डायरेक्शन में इंक्रीज होता है, किस डायरेक्शन में डिक्रीज होता है, उसको ट्रेंड्स बोलते हैं। और ट्रेंड्स आपको निकल गए तो आप सोचो अगर आपका पाया मजबूत नहीं होगा तो क्या होगा। तो ये पढ़ लेना मेरे भाई, आपको मेरा काम है गाइड करना, डरा नहीं रहा हूं, टाइम मिला है पढ़ते जाओ, ठीक है। अब बात करते हैं फिजिक्स की, राइट। फिजिक्स नहीं, सॉरी, चैप्टर 6 बायो है, चैप्टर 6 और चैप्टर 7, बाप रे बाप। आपको बताऊं कि चैप्टर 6 और चैप्टर 7 जो है वो आपका बायो का यूनिट 6, यूनिट 6 और यूनिट 7 है। क्या है? यूनिट 6 और यूनिट 7, पूरा जो भी बायो का है यूनिट 6 और यूनिट 7 वो है। तो अगर आप देखते हो यूनिट 6 है प्लांट फिजियोलॉजी, प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर 5 चैप्टर है। वापस है ना, बायो में अलग है, बायो में यूनिट वाइज चैप्टर है, मतलब एक यूनिट में 5-5 चैप्टर है, तो इस यूनिट में 5 चैप्टर है फिर से, राइट, और इस यूनिट के 5 चैप्टर है। तो अगर मैं यूनिट 6 की बात करता हूं, 6 शायद मैंने गलत लिखा है, इस साइड आएगा ये, ओके 6। तो देखो transportation in plant, minerals and nutrition, photosynthesis in higher plants, respiration in plant, plant growth and plant development, ये हो गया आपका यूनिट 6। और यूनिट 5 की अगर बात करूं, सॉरी यूनिट 4 और 5 है, सॉरी मेरी गलती है यहां पर, यूनिट 4 और 5 है, यहां पर 4 कर देना और यहां पर 5 कर देना, 6 7 नहीं है। तो यहां पर अगर मैं 5 की बात करूं तो ह्यूमन फिजियोलॉजी है, digestion, absorption, breathing, exchange of gases, body fluid and circulation, excretory products, locomotion and movement, neural controls and control and coordination, chemical controls and coordination. तो आप जानते हो चैप्टर 6 और चैप्टर 7 में यही सब था। तो देखो एक यूनिट में 5 चैप्टर मिलेंगे, तो भाई बेस एकदम मजबूत, कुछ मत छोड़ना। ट्रांसपोर्टेशन देखो आपको निकल गया है, ट्रांसपोर्टेशन छोड़ना ही मत, छोड़ा तो गए, तो ट्रांसपोर्टेशन भी एक बार कर लेना, बिकॉज यहां से बेस आएगा, पाया मजबूत होगा। नेक्स्ट आपका चैप्टर 8, तो देखो मैंने जो देखा है वो आपको फैक्ट बता दूं, चैप्टर 8, चैप्टर 9 और चैप्टर 10, ये तीनों जो चा-, अ, चैप्टर 10, चैप्टर 11, चैप्टर 12 और चैप्टर 13, इतना जो भी पार्ट है ना, इतना जो भी पार्ट है वो आपको 12th में मिलेगा, 11th में कुछ नहीं है। तो 11th में क्या है, फिजिक्स में क्या है, तो 9th का फिजिक्स है। देखो मैं चैप्टर के नाम पढ़ता हूं फिजिक्स की बुक में से, तो आपको आइडिया आ जाएगा कि 9th का फिजिक्स आपको 11th में आया है, आपके पास बुक्स हो सकती है। तो देखो आपको मैं नाम पढ़ रहा हूं, यहाँ पर देखो, mechanical properties of solid, mechanical properties of fluid, thermal properties of matters, matter नाम का चैप्टर था, याद होगा आप लोग को। फिर kinetic energy, kinetic theory, waves, sound waves, oscillations के बारे में है। उसके बाद नेक्स्ट यूनिट्स एंड मेजरमेंट के बारे में है, फिजिकल वर्ल्ड है, मोशन है। तो ये सब जो है वर्क, एनर्जी, पावर, ये सब नाइन्थ के टॉपिक है। ग्रेविटेशन है। तो जो नाइन्थ के टॉपिक थे वो आपको जनरली फिजिक्स के अंदर दिए हुए हैं। कहां पर आपको दिए हुए हैं? इलेवेंथ के अंदर। तो बाकी जो हमने 10th में पढ़ा वो बाकी सब आपको यहां से ट्वेल्थ में देखने को मिलेगा। मतलब मजबूत करना है तो फिर से ट्वेल्थ में, और रिप्रोडक्शन सब पढ़ लेना। अब मैं आपको एक और चीज बताऊं, आपके दिमाग में डाउट होगा सर आप तो पढ़ाते नहीं हो तो आपको कैसे पता है। तो मैं एक बात क्लियर करूं, मेरी खुद की सिस्टर ट्वेल्थ में है, तो मेरी सिस्टर के पास सारी बुक्स पड़ी हुई है, इलेवेंथ की भी और ट्वेल्थ की, बिकॉज नीट प्रिपरेशन कर रही है वो, तो उसके पास मोस्टली सारी बुक्स हैं। तो मैंने उसके बुक्स लेकर हमने दोनों ने मिलकर स्टडी किया है। उसको मैंने पूछा कि क्या क्या हो रहा है तेरा, तो उसने मेरे को बताया कि भैया ऐसा होता है कि जो नाइन्थ में है वो इलेवेंथ में देखने को मिला और जो टेंथ में है वो ट्वेल्थ में भी देखने को मिला। और अगर कोई नीट की प्रिपरेशन कर रहा है तो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक पूरा कंप्लीट होना चाहिए। इसलिए मेरा काम था नीट और जेई वाले को समझाना, सतर्क हो जाओ, पढ़ाई स्टार्ट कर दो, जो होना होगा देखा जाएगा, ठीक है। और आखिरी बात, जो आपके चैप्टर 14, चैप्टर 15 और चैप्टर 16, सर ये तो भाई एनवायरमेंट में ये क्या काम के, भाई ये भी काम के हैं। Environment based chapter generally chemistry के जो लास्ट चैप्टर्स थे आपके बुक में, जो यूनिट लास्ट लास्ट यूनिट्स थे वो, और बायो में दोनों जगह पर देखने को मिला है। स्वच्छता के बारे में, एनवायरमेंट के बारे में था, डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिएक्शन थे कि भाई कौन से कौन से रिएक्शन एनवायरमेंट में होते हैं। तो ये तो थोड़ा मेरा यूनिक सा कंटेंट था, शायद आपको वीडियो नॉलेजेबल लगा होगा कि क्या-क्या हमको करना है, किस तरह से तैयारियां करनी है, आपको आइडिया आ गया होगा कहां कौन सा चैप्टर कैसे देखने को मिलेगा। तो मेरे ख्याल से आप लोग ये ऑलमोस्ट क्लियर हो। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल के लिए नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दो। और भाई नाइन्थ स्टैंडर्ड मतलब नाइन्थ से अभी जो टेंथ में आया है उसके नए कंटेंट जल्द ही हमारी चैनल पे, जैसे हमारा नया सत्र शुरू होगा गुजरात बोर्ड का, शुरू हो जाएंगे। तो आपके किसी भी फ्रेंड को नाइन्थ स्टैंडर्ड वाले को आप सब्सक्राइब जरूर करवा देना। अगर आपको मेरा कंटेंट लगा है, पूरे साल आपके साथ मैंने मेहनत की, अगर आपको लगा है कि सर के साथ काम करना वर्थ है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। Till there keep watching, keep sharing, bye bye.